Welcome to new lesson. आज के लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट Image SEO. जैसे मैंने आपको समझाया था कि अगर आप अपने कंटेंट को रैंक करवाना चाहते हैं, उसे अच्छे से प्रेजेंट करना चाहते हैं, तो ये बहुत ही जरूरी है कि आप images यूज करो। प्लस अगर आप वीडियोस एम्बेड कर सकते हो तो आप वीडियोस यूज करो। जब आप images ऐड करते हो तो जो आपका कंटेंट है वो इजी टू रीड हो जाता है, प्लस जो यूजर है वो पढ़ने के साथ साथ विजुअली देख भी पाता है, आपके कंटेंट को समझ पाता है, अच्छे से समझ पाता है, राइट। तो ये बहुत ही जरूरी है कि आप images यूज करो। अब अगली चीज है कि आप images कैसे यूज करो। देखो, जो भी आप images यूज करो वो आपके कंटेंट के साथ अलाइन होना चाहिए, राइट। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंटेंट कुछ और है और इमेज जो है वो एकदम सेंस नहीं बना रही। सो इमेज जो है वो कंटेंट, कंटेंट के साथ अलाइन होनी चाहिए और वो एक सेंस बनानी चाहिए। अब सवाल ये कि images आप लाओ कहां से। देखो, बेस्ट तरीका ये है कि आप अपनी images यूज करो, खुद की क्लिक की हुई images यूज करो। बट अगर आप वो नहीं कर पाते हो फॉर सम रीजन, तो आप उस केस में स्टॉक फोटोज यूज कर सकते हो। स्टॉक फोटोज के लिए बड़ी सारी वेबसाइट है, जैसे कि पिक्साबे हो गया, अनस्प्लैश हो गया, जहां जाके आप स्टॉक फोटोज यूज कर सकते हो। नॉर्मल गूगल पे सर्च करके आपको इमेज यूज नहीं करनी, वो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। सो मेक श्योर कि आप स्टॉक फोटोज यूज करो, ठीक है। स्टॉक फोटोज यूज करना सही तरीका है, उससे तो बेटर है कि आप अपनी images यूज करो, बट अगर आप वो नहीं कर पा रहे for some reason, then you can go for stock photos. अब सपोज करो जैसे हमारी पोस्ट थी एक, अ, मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे ये हमने कल पोस्ट लिखी थी, आपको याद होगा, और यहाँ पे एक इमेज थी। अब इमेज को मैंने क्लिक किया, ठीक है, मैं यहाँ पे गया और देखो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है कहीं इमेज को। सो हाँ देखो इधर आ जाते हैं एडवांस में, यहाँ पे कुछ है क्या, देखो यहाँ पे आ रहा है ना इमेज ऑल्ट टेक्स्ट, ठीक है। अब देखो हमेशा जब भी कोई आप इमेज यूज करो तो सबसे पहला काम आपको जो करना है वो है इमेज का नाम, राइट। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो मैं इस इमेज को हटाता हूं, ठीक है, यहां पे मैं वापस जाता हूं, मैं प्लस करता हूं, इमेज करता हूं, मैं करता हूं अपलोड। अब इस इमेज का नाम देखो क्या लिखा है मैंने, इंस्टा फोटो, ये फाइल का नाम है, है ना। तो मेक श्योर कि हमेशा जो आप फाइल का नाम है वो फाइल का नाम सही है, वो फाइल का नाम ऐसा है जो कि आपका जो ब्लॉग है उसके कंटेंट से रिलेटेड हो।
कोई रैंडम नाम आपको नहीं लिखना, कोई जेनेरिक नाम नहीं लिखना। तो जैसे ये मेरा ब्लॉग था how gain weight, मेरा फोकस कीवर्ड था गेन वेट, तो मैं इसका नाम लिखूंगा गेन वेट। अब देखो इमेज सही नहीं है गेन वेट के हिसाब से, राइट, बट मैंने लिख दिया से गेन वेट, राइट। अब जैसे मैंने इमेज डाली, आप देखो यहाँ पे काफी सारी चीजें आएंगी, style, image settings, image size, है ना। तो अब नाम सबसे पहले आपको ये रखना है कि नाम आप सही रखो, राइट। दूसरा काम आपको क्या करना है कि जो इमेज का साइज है वो आपको कंप्रेस करना है। जितनी छोटी से छोटी इमेज की साइज होगी उतना आपके लिए बेटर है। तो आप सिंपल क्या काम कर सकते हो, आप tiny P N G dot com करके एक वेबसाइट है, वहां से जाके आप अपनी इमेज का साइज कंप्रेस कर सकते हो, इमेज का साइज छोटा कर सकते हो, ठीक है, tiny P N G dot com. So make sure कि आप इमेज का साइज एकदम छोटा रख रहे हो, जितना छोटा हो सके। अगला काम आपको क्या करना है, alt text. Alt text, alt text जो है वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ऑल्ट टेक्स्ट में आपको लिखना क्या है, जो आपका ब्लॉग है, जो आपका पेज है, उसका जो मेन कीवर्ड है, राइट, वो आपको ऑल्ट टेक्स्ट में लिखना है, ठीक है जी। वो आपको क्या लिखना है, ऑल्ट टेक्स्ट वहां पे लिखना है। अब जैसे ये इमेज थी गेन वेट, मेरा फोकस कीवर्ड था गेन वेट, तो यहां पे मैं क्या लिख दूंगा, अगेन गेन वेट। अब देखो ये इमेज उससे अलाइन नहीं कर रही, ये इमेज जो है ना मेरी वो उससे बिल्कुल अलाइन नहीं हो रही है, बट मेरे को इमेज सही यूज करनी है, ये इमेज उतनी सही है नहीं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आपका जो कीवर्ड है, अब देखो इसमें तो गेन वेट लिख दिया मैंने, और आप में इसमें इमेजेस डालोगे तो उसमें सिनोनिम्स वगैरह यूज कर सकते हो, राइट। अब इससे होगा क्या कि रैंक होने के चांसेस इस इमेज के थोड़े से आपके बढ़ जाएंगे, राइट। सो मेक श्योर कि आप हर इमेज का SEO करो। बहुत ही सिंपल चीज है, एक दो चीजें ध्यान रखनी है। पहला काम क्या करना है, आपको फाइल नेम सही रखना है। दूसरा काम क्या करना है, आपको ओरिजिनल फोटोज यूज करनी है, आपको किसी की चुराई हुई फोटोज यूज नहीं करनी। तीसरा काम क्या है, अगर आप ओरिजिनल फोटोज यूज नहीं कर पा रहे तो आप स्टॉक फोटोज यूज कर सकते हो। चौथा काम क्या करना है, आपको फाइल का नाम सही रखना है। अगला काम क्या करना है कि आपको ऑल्ट टेक्स्ट लिखना है जो कि आपका कीवर्ड के हिसाब से होना चाहिए। बस इतनी चीज आपको ध्यान में रखनी है Image SEO करने के लिए, ठीक है जी। That's it from this lesson. Thank you so much for watching this video.